आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा जवर्दस सा फेस पैक लेके आई हूँ जो आपकी स्किन को दिनों में वाइट कर देगा आपके स्किन से दाख, धब्बे, जाईया, पिग्मेंटेशन सब को दूर कर देगा और सबसे बड़ी बात कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, हम इसे बिलकुल घर की नैश्रिल चीजों से बना के तयार करेंगे जो हमारे किचिन में मौझूद होती है अगर आप इस फेस पैक का इस्तमाल 15 दिन में एक दफ़ा करेंगे तो इन्शाला आपको इसका बहुत ही कमाल रिजल्ट मिलेगा तो आईए शुरू करते हैं आज का फेस पैक बनाना बिसमिल्ला रख्मान रहीम, अल्ला के नाम से शुरू जो बड़ा महरबान और नहाया थी रहम करने वाला है यहां देखिए मैंने लिया है सुखा दूद, हर गड़ में मौजूद होता है लेकिन हमें इसके पता नहीं है फाइदे के हम इसे सिफ खाने में और पीने में यूज़ करते हैं मगर खाने पीने के साथ साथ यह हमारे स्किन के लिए भी बहुत ही कमाल की चीज़ है सुखे दूद का अगर हम इस्तमाल अपने स्किन पे रखेंगे तो वो हमारे स्किन को बहुत ज्यादा चमकदार बनाता है और चेहरे को साफ करता है, स्किन को अंदर से डीपली क्लीन करता है और चेहरे के जितने भी दाख धब्बे होते उन सब को दूर करता है तो यहां देखिए मैंने एक पैकेट लिया था पूरा यह जो कोई भी ब्रैंड का आप सुखदूर ले सकते हैं और यह तकरिबन मेरे तीन चमज बने थे ठीक है और यहां पर अब मैं एड़ करें हूँ दो चमज लवरा जल जैसे कि मैं अपने पहले भी बहुत सरे वीडियोज में बता चुकी हूँ अलवरा जल हमारी सकन के लिए कितनी कमाल की चीज है और दो चमज अलवरा का जल लिया है और अब मैं इसमें एड़ करूँ शहद भी हमारे स्किन के लिए बहुत ही कमाल की चीज है एक चमच हमने इसमें शहद लेना है शहद हमारे स्किन पे जुजाईयां आ जाती है जुरियां होती हो उसको खतम करती है अगर हमारे स्किन पे ओपन पोर्ज होते हैं उनको भी खतम करती है प्लस हमारे स्किन पे बहु यकीन नहीं करेंगे जब आप ये फेस पैक इस्तमाल करेंगे 15 दिन में एक बार तो आपको इसका रिजल्ट इतना कमाल मिलेगा कि आप बजार से जितने भी कैमिकल्स वाले क्रिम्स होती है या और भी बहुत सारे ऐसे प्रोडेक्ट होते हैं जो हम अपने स्किन पर यूज़ तो वो करना भूल जाएंगे और आप इनी सब चीज़ों से अपने स्किन को बहुत चमकदार और शाइनी बनाएंगे तो यहां पर देखिए तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से हमने मिक्स करना है और हमारा ये फेस पैक बनके तयार है क्या करना है सिंपली आपने इसको अपने फेस पे अपने नेक पे और हातों पैरों पे अच्छी तरीके से अपलाई करना है और हमेशा याद रखें कि फेस के साथ साथ हातों पैरों का भी खयाल रखना बहुत जरूरी है जब भी आप कोई भी चीज़ कोई भी रेमेडी होम रेमेडी अपने फेस पे अपला यानि के जो हमारी चिन होती है यहां तक नहीं अप्लाई करना है और हातों पैरों पे भी लाजमी अप्लाई करना है तो यहां देखिए मैंने अप्लाई कर लिया था अब इसको हमने ड्राइ होने के लिए छोड़ देना है तक्रिबन 15 मिनट तक हवा में आप बैठेंगे तो यह 15 मिनट तक एजली देखिए ड्राइ हो जाएगा और ड्राइ करने के बाद हमने क्या करना है बस सिंपली हमने इसको धो लेना है नार्मल पानी से तो यहां देखिए यह 15 मिनट में बिल्कुल अच्छे से ड्राइ हो गई थी और आपको अभी से स्किन पे शाइन नजर आ जाएगा बस हमने अपने हाथों को वाश करना है और फिर आप इसका कमाल देखिएगा कि फर्स्ट रैप्लिकेशन में ही कितना जवर्दस हमारा इसका रिजल आएगा महंगे महंगे बजार से पॉलर जब हम जाते हैं तो लेने की जवरत ही नहीं है फैशल वगारा हम घर मे नैशरल चीजों से इतनी अपने स्किन को साफ सुतरा रख सकते हैं और जो भी हम केमिकल्स वाली चीज़े अपने स्किन पर अपलाई करते हैं तो उसका बहुत साइड इफेक्ट होता है इससे हर उमर की बच्ची बड़े और जो मेरे भाई मुझे देख रहे हैं वो भी इस तो ये फेस पैक उन सब चीजों को खतम करेगा और ये देखिए मैंने हाथ आपको अपने धुकी दिखाए हैं तो इसका माशाला से रिजल्ट आप चेक करें कितना कमाल इसका रिजल्ट आया है फर्स्ट एपलिकेशन में ही तो आपने इसे पंदर दिन में एक दफा लाज और सस्ती सी रिमेडीज के लिए मेरे चैनल को लाजबे विजिट कीजिएगा तो ये देखिए इसका रिजल्ट मैं आपको लाइव दिखा रही हूं तो मैं आप लोगों के लिए वो रिमेडीज लाती हूं जो मैं पहले खुद अपने अपर अपलाई करती हूं उसका झाल